हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका, जिसका नाम है Chartkagyan। तो चलिए दोस्तों, मंडे के सेशन में बात कर लेते हैं कि बैंक निफ्टी अब यहाँ पे क्या कुछ कर सकता है, इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे क्या रहने वाला है, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए, अगर आप यहाँ पे, अ, वीकली टाइम फ्रेम पे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो बैंक निफ्टी यहाँ पे अपना जो, अ, प्रीवियस अपना वीक का जो क्लोजिंग किया है वो 72 पॉइंट्स का माइनस यहाँ पे दिया है। आप यहाँ पे चेकआउट कर पा रहे होंगे। तो यहाँ पे सबसे अच्छा मूव कौन सा रह सकता है, आप यहाँ पे खुद यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ मार्केट में, यहाँ पे देखिए रेंज था, रेंज के बाद इसने एक ब्रेकआउट किया, ठीक है। ब्रेकआउट करने के बाद फिर मार्केट में एक लो लगा, क्योंकि, अ, यहाँ पे रेंज था तो यही एक सपोर्ट जोन था, यहीं पे एक सपोर्ट जोन था, और फिर प्राइस एक्शन यहीं पे इसी सपोर्ट पे प्राइस एक्शन फिर से आया है, और फिर यहीं से मार्केट में एक बाउंस बैक देखने को मिला है, और फिर ये एक अपना रेजिस्टेंस था, है ना। तो आप अच्छे से समझिएगा इस प्राइस एक्शन को। फिर से मार्केट ने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मार्केट, अ, फिर से आया है इस सपोर्ट पे। तो यहाँ पे क्या, अ, होना चाहिए अब मार्केट में कि जब भी यहाँ पे इसके ऊपर वन वीक में कम से कम हम लोगों को जो नेक्स्ट वाला वीक होगा, चाहे ये वाला वीक हम लोग का जो स्टार्ट होगा मंडे से, तो अपने को क्लोजिंग यहाँ पे हमेशा डेली टाइम फ्रेम पे, अ, मैं आपको 50 मिनट पे दिखाऊंगा, यहाँ पे 44,500 के ऊपर हम लोगों को यहाँ पे क्लोजिंग चाहिए, तो ही हम लोग थोड़ा यहाँ पे अपसाइड का मूव देख सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे हम लोग निगेटिव, अ, जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इस सपोर्ट को मार्केट ने थर्ड टाइम्स यहाँ पे, अ, टेस्ट किया है। तो थर्ड टाइम्स के बाद मार्केट में कंसोलिडेशन होने के बाद या तो वो ब्रेकआउट करता है या फिर वो ब्रेकडाउन करता है। इस चीज़ को आप लोग समझिए अच्छे से, ठीक है, प्राइस एक्शन को। तो अब चलिए 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे हम लोग यहाँ पे आते हैं और समझते हैं कि इंपॉर्टेंस लेवल यहाँ पे 50 मिनट्स में, अ, यहाँ पे आप, अ, देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे एक चीज़ अच्छे से नोटिस कर पा रहे होंगे, एक हम लोग का ये बहुत ही अच्छा यहाँ पे एक बेस बना था, ठीक है, बेस बना था। 50 मिनट के टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए बेस बनने के बाद मार्केट में कंटिन्यूअस यहाँ पे गैप अप देखने को मिल रहा था, ठीक है, गैप अप देखने को मिल रहा था। फिर यहाँ पे अचानक से गै-, गैप डाउन हुआ, तो मार्केट का एक यही मेजर सपोर्ट था, यहीं से मार्केट सपोर्ट लेके काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे रेंज बाउंड रहा, ठीक है, रेंज बाउंड रहा। फिर मार्केट में गैप अप जैसे हुआ, मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट किया, जो भी यहाँ पे कॉल को राइट करके रखे होंगे वो लोग अपना शॉर्ट कवरिंग करने यहाँ पे आ गए, शॉर्ट कवरिंग करने आ गए। तो फिर एक मार्केट में मोमेंटम हुआ, मोमेंटम होने के बाद अगर आप इस जोन को देखेंगे तो ये हमारा एक रेजिस्टेंस था, ये एक हमारा रेजिस्टेंस है, क्योंकि मार्केट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन यहाँ पे कर चुका है। तो ये हमारा एक इंपॉर्टेंस लेवल था रेजिस्टेंस का, और यहीं पे देखिए मार्केट ने एक, अ, रेजिस्टेंस लिया, थोड़ा यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया। फिर मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअस देखिए गैप अप होने के बाद मार्केट गैप अप होने के बाद, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे प्रीवियस डेटा, तो ये देखिए यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये हमारा रेजिस्टेंस है, ये देखिए ये हमारा रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये हमारा रेजिस्टेंस है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जब भी मार्केट आ रहा है तो सेलर लोग इस चीज़ को कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। मार्केट में यहाँ पे जब इस लेवल पे जब भी मार्केट आ रहा है forty four, forty four thousand seven hundred के पास, यहाँ पे एक हेवी राइटिंग यहाँ पे हो रखा है, कॉल को शॉर्ट करके यहाँ पे रखे हुए हैं। तो यहाँ पे आप चेकआउट कर पा रहे होंगे। चलिए मैं थोड़ा इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। हाँ, ये चीज़ को आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे अपना एक मेजर अब रेजिस्टेंस यहाँ पे एक बन चुका है, ठीक है, यहाँ पे एक मार्केट में रेजिस्टेंस बन चुका है। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन देखने को मिला। गैप डाउन देखने के बाद थोड़ा मार्केट यहाँ पे आप अगर देखोगे तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे जैसे एक ब्रेकआउट मिला, अपने को एक मोमेंटम देखने को मिला। Two S S two R R के अकॉर्डिंग मार्केट इस रेजिस्टेंस को मार्केट ने यहाँ पे फेस किया, मार्केट को यहाँ पे फेस किया। तो अब इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे क्या रह सकते हैं ये अब जानना ज़रूरी है। तो अगर मार्केट अगर कंटिन्यूअस अगर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर मार्केट अगर forty four thousand three sixty six के नीचे अगर मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअसली अगर ट्रेड यहाँ पे करना स्टार्ट करता है तो हम लोग यहाँ पे डाउन साइड का यहाँ पे ट्रेड देख सकते हैं, क्योंकि अब हमारे लिए यही एक मेजर सपोर्ट है, मेजर सपोर्ट है। तो मार्केट अगर इसका ब्रेकडाउन करता है तो फिर हम लोग इजली ये सब टारगेट इजली यहाँ पे ले सकते हैं। आप अच्छे से नोटिस कर पा रहे होंगे यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ कंसोलिडेशन जोन है, तो ये सब हम लोग को सपोर्ट डाउन साइड यहाँ पे दिख सकता है, ठीक है, ये सब हम लोग को दिख सकता है। हम लोग को अपसाइड जाने के लिए कम से कम डेली टाइम फ्रेम पे, डेली टाइम फ्रेम पे इसके ऊपर हम लोगों को यहाँ पे क्लोजिंग मिलना चाहिए। इसके ऊपर हम लोग अगर हम लोग को क्लोजिंग अगर मिलेगा तो ही हम लोग अपसाइड जाएंगे और फिर ये सब हम लोग इजीली यहाँ पे टारगेट इजीली यहाँ पे ले सकते हैं। और देखते हैं ये सब, ये सब हम लोग टारगेट इजीली यहाँ पे ये सब स्विंग पकड़ के टारगेट हम लोग ले सकते हैं। तो आप प्राइस एक्शन को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। तो मैं लेवल्स यहाँ पे बता देता हूँ। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को लेवल्स यहाँ पे बता देता हूँ। अगर यहाँ पे डाउन साइड का पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, अगर मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअसली डाउन साइड forty four thousand, forty four thousand two fifty, याद रहे ये लेवल 250 के नीचे अगर मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूअस अगर यहाँ पे ट्रेड करता है और ब्रेकडाउन करता है तो फिर इजली हम लोग फर्स्ट टारगेट यहाँ पे लेंगे forty four thousand one one one, forty four thousand zero four five, third target third target forty three thousand nine five five. ये तीन टारगेट हम लोग डाउन साइड यहाँ पे इजीली यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अगर मार्केट अगर 44,250 के नीचे अगर कंटिन्यूअस अगर ट्रेड करता है तो आपको यहाँ पे एसएल थोड़ा बड़ा रखना पड़ेगा। आपको एसएल यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड तीन सौ, थ्री हंड्रेड इलेवन इलेवन का ऑलमोस्ट यहाँ पे लगा के एसएल बैठना पड़ेगा, तो ही आप लोग को एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे बन सकता है। अदरवाइज आप यहाँ पे दस, दस पॉइंट और बीस पॉइंट में बैंक निफ्टी में एसएल लगा के बैठोगे तो वो एसएल बार बार आपका हिंट करे, हिट करेगा और एसएल हंटिंग करेगा। अपसाइड यहाँ पे मोमेंटम अगर मार्केट को करना रहेगा तो याद रहे इसके ऊपर, इसके ऊपर अगर मार्केट अगर कंटिन्यूअसली अगर ट्रेड करता है, यानी कि 44,350, याद रहे ये इंपॉर्टेंट लेवल 44,350 के ऊपर अगर प्राइस एक्शन कंटिन्यूअसली यहाँ पे मार्केट यहाँ पे ट्रेड करता है, होल्ड करता है 10 15 20 मिनट, और अगर ब्रेकआउट अच्छा मिलता है तो ये हाई तक हम लोग इजीली यहाँ पे आ सकते हैं, जो कि अपना पहला target 44,411, second target 44,555 and third target 44,611। ये तीन टारगेट हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं अपसाइड का, ये तीन टारगेट हम लोग यहाँ पे अपसाइड का देख सकते हैं, ठीक है। तो क्लियर, अगर, अगर आपको ये एनालिसिस अगर अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये एनालिसिस से आप बहुत कुछ यहाँ पे सीख पा रहे हैं, ठीक है। चलिए, और मैं आप लोगों से एक छोटा सा एनालिसिस इसी पे मैं थोड़ा आप लोगों को मैं कवर कर देता हूं। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे लॉजिक बताया कि मार्केट में एक सपोर्ट देखने को मिला है और सपोर्ट देखने के बाद प्राइस एक्शन देखिए, प्राइस एक्शन कैसे चल रहा था, ठीक है। फिर यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन यहाँ पे जोन बनाया है, इसीलिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि इसको अगर मार्केट कंटिन्यूअस करना रहेगा तो अपने को इसके ऊपर क्लोजिंग मिलना रहेगा तो ही हम लोग अपसाइड जाएंगे, तो ही हम लोग अपसाइड जाएंगे। अदरवाइज अब यहाँ पे क्या हो गया है, अब यहाँ पे जब भी मार्केट अब नीचे आएगा, मतलब यहाँ पे जब भी मार्केट नीचे आएगा ऊपर जाएगा, यहाँ पे मार्केट को रेजिस्टेंस फेस देखने को मिलेगा और लोअर लोअर का यहाँ पे फॉर्मेशन करते नीचे आ सकता है और इजिली इस, इस ये सब सपोर्ट को मार्केट यहाँ पे टेस्ट कर सकता है। डिपेंड करता है अक्टूबर, ये अपना अक्टूबर चल रहा है तो इस मंथ का क्लोजिंग कैसा रहता है। अगर इस मंथ का क्लोजिंग अगर मार्केट सस्टेन करके इसी जगह इसी सपोर्ट पे अगर रहता है तो फिर एक अच्छा हम लोग फिर अपसाइड देख सकते हैं। अदरवाइज अगर गिरना रहेगा तो मार्केट काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाते हैं, यहाँ पे नीचे आ सकता है, ठीक है। अगर मैं आप लोग को यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे अगर मैं दिखाऊं थोड़ा स्विच करके, तो देखिए यहाँ पे अगर वीकली टाइम फ्रेम पे अगर आप, आपको मैं दिखाता हूँ तो ने, ये, ये अपना एक आप देखेंगे तो अपना ये क्या है, इन्वर्टेड हैमर है। इन्वर्टेड हैमर जैसा कि आप लोग को पता है कि इन्वर्टेड हैमर अगर सपोर्ट पे अगर बनता है तो फिर एक अच्छा, अ, मार्केट में, अ, बाउं-, बाउंस बैक देखने को मिलता है, है ना। या तो फिर, अ, यहाँ पे देखिए एक इन्वर्टेड हैमर है, उल्टा टाइप का है। इन्वर्टेड हैमर किसको बोलते हैं? इन्वर्टेड हैमर इसको बोलते हैं, inverted hammer, sorry inverted hammer, sorry hammer जो रहता है अपना, ये हैमर जो रहता है ये प्रॉपर अपने सपोर्ट पे बनता है, ठीक है, सपोर्ट पे बनता है तो मार्केट यहाँ पे, अ, अप-, अपोजिट यहाँ पे अपसाइड, अ, मार्केट जाता है। और यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर मैं आपको यहाँ पे एक फोटोज में दिखा देता हूँ, बहुत ही अच्छा ये, अ, कैंडल स्टिक पैटर्न्स यहाँ पे मेरे पास है। चलिए, हाँ, इन्वर्टेड हैमर देखिए, ये देखिए, आप इस चीज़ को अच्छे से देखिए, अगर नहीं दिख रहा होगा तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। अ, ये पीडीएफ मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, आप मेरे को कमेंट करके बताना। तो ये है देखिए इन्वर्टेड हैमर, अगर सपोर्ट पे अगर बनता है और इसके ऊपर अगर मार्केट अगर ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर हम लोग अपसाइड जा सकते हैं। और ये आपको वीकली टाइम फ्रेम पे मैं दिखा रहा हूँ, तो मार्केट एक अच्छा मोमेंटम कर सकता है, मार्केट एक अच्छा मोमेंटम कर सकता है जब इसका ब्रेकआउट जब होगा और डेली टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग अपने को मिलेगा 500 के ऊपर, तो फिर हम लोग, हम लोग फिर इजीली इस रेजिस्टेंस को फिर यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, इस रेजिस्टेंस को हम लोग यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर ये एनालिसिस अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करके कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियोस कैसा लग रहा है। और जो लोग भी अगर डीमेट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा पेटीएम मनी, और आपको, अ, ये अलायंस ब्लू का मिल जाएगा। आप किसी एक, एक में आप डीमेट अकाउंट ओपन करा के उसमें एक दो ट्रेड आप लोग कर लो तो आप PREMIUM MEMBERSHIP में ऐड हो सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट एनालिसिस वीडियो में। जय हिंद।